Hello friends, welcome to my YouTube channel aao hindi sikhen। मैं हूं bharti jaiswal और आज हम लोग करेंगे vakya. इससे पहले हमने वर्ण किया था, शब्द किया था और वर्णों के भेद भी किए थे, वर्णमाला भी किए थे। आज हम लोग पढ़ेंगे vakya. और इससे पहले मैंने आपको क्लास थर्ड के अकॉर्डिंग vakya पढ़ा रखा है, लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास फोर के अकॉर्डिंग, यानी क्लास फोर में हमें vakya के बारे में क्या पढ़ना है ये आज हम सीखेंगे। तो सबसे पहले तो vakya किसे कहते हैं, ठीक है। शब्दों के सार्थक समूह को vakya कहते हैं। आपने पहले भी पढ़ा है, क्लास थर्ड में भी पढ़ा है और अब क्लास फोर में पढ़ रहे हो। शब्दों के सार्थक समूह को vakya कहते हैं। यहाँ दो चीज़ें ध्यान देने वाली है, पहले तो समूह और दूसरा सार्थक, ठीक है। सार्थक मतलब एक अर्थ होना चाहिए और समूह मतलब ग्रुप होना चाहिए। अब आप देखो, अगर हमने बोला गुड़िया से रही है खेल रिया, तो ये सेंटेंस तो है और शब्दों का ग्रुप भी है, समूह भी है, लेकिन क्या ये सेंटेंस सही लग रहा है? मतलब सही vakya लग रहा है? पढ़ने में थोड़ा अटपटा सा लग रहा है, है ना। गुड़िया से खेल रही है, सॉरी गुड़िया से रही है खेल रिया। अगर हम इसी चीज़ को ऐसे लिख दें कि रिया गुड़िया से खेल रही है, तो अब देखिए कितना फ़र्क आ गया ना। गुड़िया से रही है खेल रिया, ये थोड़ा अटपटा सा लग रहा है, लेकिन रिया गुड़िया से खेल रही है, ये बहुत सुंदर vakya लग रहा है। तो इसी को vakya कहते हैं। मतलब हमने शब्दों का समूह तो बनाया और उन्हें क्रम से लिखा, सही क्रम में लिखा, तो एक अर्थ, सही अर्थ निकल के आया, ठीक है। रिया गुड़िया से खेल रही है। या आप कोई और vakya ले लीजिए, जैसे रमा मोनू को खाना खिला रही है, ठीक है। तो यहाँ हमने क्या किया है, शब्दों को सही क्रम में सजाया है। सही क्रम में लगाते हुए आपने शब्दों का समूह बनाया तो एक सही अर्थ भी निकल के आ रहा है। तो अब हम इस शब्दों के समूह को vakya कह सकते हैं, ठीक है, क्लियर। तो शब्दों के सार्थक समूह को vakya कहते हैं। हमें vakya बनाते समय ये ध्यान रखना है कि हम शब्दों का जो भी ग्रुप बना रहे हैं, जैसे हमने बनाया रिया गुड़िया से खेल रही है, तो यहाँ रिया एक शब्द है, गुड़िया एक शब्द है, से भी एक शब्द है, खेल भी एक शब्द है, रही एक शब्द है और है भी एक शब्द है। तो इन सारे शब्दों को एक जगह तो रख दिया लेकिन क्रम में रखा। तो हमें ये ध्यान रखना है कि शब्दों को क्रम में रखना है ताकि उसका एक प्रॉपर अर्थ निकल के आ सके, एक प्रॉपर मीनिंग निकल के आ सके, तभी हम शब्दों के ग्रुप को vakya कहेंगे। क्लियर? तो शब्दों के सार्थक समूह को vakya कहते हैं। तीन बातें ध्यान में रखनी है। यहाँ शब्दों का ग्रुप बनाना है, समूह बनाना है और शब्दों को एक निश्चित क्रम में रखना है और vakya का एक अर्थ भी होना चाहिए। तीन बातें हो गई, आपको ध्यान रखना है vakya बनाते समय। अब आते हैं vakya के कितने अंग होते हैं। अंग मतलब पार्ट, ठीक है, पार्ट्स। vakya को हम कितने भाग में बांट सकते हैं। एक सेंटेंस मान लो हमने ले लिया, रिया गुड़िया से खेल रही है, तो इसे हम किस, किस दो पार्ट में, सॉरी, कि, कितने पार्ट में बांट सकते हैं, पहले तो ये समझना है। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि vakya के दो अंग होते हैं, यानी हम किसी भी vakya को दो पार्ट में बांट कर देख सकते हैं। तो दो अंग कौन-कौन होते हैं, एक है उद्देश्य और दूसरा है विधेय। क्लियर? इसी उद्देश्य को आप इंग्लिश में सब्जेक्ट बोलते हो और विधेय को प्रेडिकेट बोलते हो। आपने इंग्लिश में सेंटेंस पढ़ा होगा ग्रामर में, तो सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट भी पढ़ा होगा, मैंने भी पढ़ाया है पिछले कुछ वीडियो में, आप देख सकते हो। इंग्लिश ग्रामर में मैंने सेंटेंस और उसके पार्ट्स भी पढ़ा रखे हैं। तो अभी यहाँ पे हिंदी में हम पढ़ेंगे vakya ke ang बोल के। तो सब्जेक्ट को ही उद्देश्य बोलेंगे और प्रेडिकेट को विधेय बोलेंगे। तो दो अंग हो गए vakya के, एक उद्देश्य और दूसरा विधेय। अब उद्देश्य किसे कहते हैं, इंग्लिश में तो आप समझ, आपने समझ लिया सब्जेक्ट किसे कहते हैं। अभी हिंदी में समझना है उद्देश्य क्या होता है। तो किसी भी vakya में जिसके बारे में बातें कही जाती है, ठीक है, उसे उद्देश्य कहते हैं। मतलब सब्जेक्ट के बारे में ही हम बात करते हैं। कोई भी vakya बनाते हैं तो उसमें एक उद्देश्य अवश्य होता है और बाकी जो बातें लिखी होती है वो उसी उद्देश्य के बारे में लिखी होती है। तो ध्यान ये देना है कि vakya में जिसके बारे में बात कह रहे हैं उसे उद्देश्य कहते हैं और उद्देश्य के बारे में जो बातें कही गई है वो विधेय है। ठीक है, समझ गए आप। तो उद्देश्य और विधेय दो पार्ट में हम बांट देंगे किसी भी vakya को, मतलब vakya के दो अंग हो जाएँगे। जैसे आप एक एग्जाम्पल ले लो, मम्मी खाना बना रही है, ठीक है, ये एक कंप्लीट सेंटेंस है, कंप्लीट vakya है। यहाँ शब्दों का समूह भी है और एक अर्थ भी निकल के आ रहा है, अर्थात शब्द जो है क्रम में लगे हैं। ठीक है, अब मम्मी खाना बना रही है, इसमें मम्मी जो है वो उद्देश्य है, क्योंकि हमने जो बात कही है खाना बना रही है, ये बात किसके बारे में कही गई है? मम्मी के बारे में। तो मम्मी यहाँ पर उद्देश्य हो गया। और खाना बना रही है मतलब मम्मी के बारे में क्या बातें कही जा रही है? खाना बना रही है। तो खाना बना रही है ये विधेय हो गया। क्लियर? एक बार फिर से बता दूं, मम्मी खाना बना रही है मतलब इस vakya में जिसके बारे में बात कही गई है वह उद्देश्य है। तो मम्मी के बारे में बात कही जा रही है तो मम्मी उद्देश्य है, और जो बात कही गई है वह विधेय कहलाता है। यानी कि खाना बना रही है ये बातें मम्मी के बारे में, उद्देश्य के बारे में कही जा रही है। तो खाना बना रही है ये विधेय हो गया और मम्मी उद्देश्य हो गया। क्लियर? तो vakya के दो अंग होते हैं, उद्देश्य तथा विधेय। उद्देश्य वो होता है जिसके बारे में vakya में बात कही गई हो, और विधेय वो होता है जो उद्देश्य के बारे में जो बात कही जाती है वह बात ही विधेय होती है। ठीक है, जैसे आम से, सॉरी पेड़ से आम गिरा, तो यहाँ पे पेड़ हो गया उद्देश्य और आम गिरा ये विधेय हो गया। फल बहुत मीठा है, तो हम फल के बारे में बात कर रहे हैं तो फल उद्देश्य हो गया और बहुत मीठा है यानी हम क्या बात कर रहे हैं, बहुत मीठा है, तो ये हो गया विधेय। क्लियर? मिठाई अच्छी है, यहाँ मिठाई उद्देश्य हो गया और अच्छी है विधेय हो गया, क्योंकि हम मिठाई के बारे में बात कर रहे हैं तो मिठाई उद्देश्य है और मिठाई के बारे में क्या बात कर रहे हैं, अच्छी है, तो अच्छी है ये विधेय हो गया। समझ गए? क्लियर? तो आज हमने इतना ही, आज हम लोग इतना ही करेंगे। vakya किसे कहते हैं और vakya के कितने अंग होते हैं। तो शब्दों के सार्थक समूह को vakya कहते हैं और vakya के दो अंग होते हैं, उद्देश्य तथा विधेय। Thank you.